प्रतिवंद को हटाने की मांग की है हिमाचल सरकार ने 2016 में खुली सीग्रेट की विक्री पर पावंदी लगा रखी है एशोशीशन ने अशंका जताई है कि सरकार आने वाले समय में तमबाकू से सबंदित किसी भी तरह के परदार्ट की विक्री पर पावंदी लगा सकती है संगठन का कहना है कि इस तरह का कानून लाए जाने से उनका कारोबार प्रभाबित होगा और खास कर छोटे बेवारियों पर इसकी मार ज्यादा पड़ेगी उनकी दलील है कि सरकार जब दुकानों में श्राब बेचने की अनुमती दे सकती है तो पान, बीड़ी और सिग्रेट बेचने में क्या हर्ज है Federation of Retailer Association के हिमाचल अध्यक्ष राज किशोर ने बताया कि तमबाकु जनित उत्पादों पर सरकार को 188 प्रतिशत टेक्स दिया जाता है इसके बाब जूद इन उत्पादों को बेचने की अनुमती नहीं है अगर सरकार और सब्त कानून लाती है तो उनका कारोबार चोपट हो जाएगा और लाखों लोग बेरोजगार हो जाएगी तो उसके लिए हमारी सरकार साथ प्राथना है कि हमारी जाएगेucharते अगर यह सब कुछ नहीं बेचांगे उनकी रोजी रोटी कमाये कि कुछ नहीं नहीं हो पाएगा अनुमतिक दिपता है कि जो इसको करते हैं वहाँ पर इसको कि युझे का समान बेज़ रहेए उनको सो तंभागों का बीचने की जाजित इसको करते हैं हम अष्ट indeed दुकंदार हिसको खतम होुजाए ताटिस को करते है ऊचिजित है कंपणी आगे के यह उसको पार में करते हैं यह चीज दिखाब पर्म ते इसको बार में तंग करते हैं हम लोग इसको जिए आसती इसको गते एक 288 परसंट टेक्स इसको केते हैं तम आको को पर देने के बात भी इसको के हमारे लोगों को छोटे-छोटे दुकंदारों लोगों को या हम लोगों को इसको के तंग किया जाता है शिमला सी योगराश शर्मा की रिपोर्ट झाल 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 झाल